हेलो स्टूडेंट, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि semi stem parasitic weed Loranthus के बारे में। तो लोरेंथेस क्या है कि इसकी खासियत ये है कि ये किसी भी पेड़ के टहनियों से लग के जो है अपना ग्रोथ कंप्लीट करता है। ये देखिए बेल का पौधा है, बेल का जो है पेड़ है और इसमें जो है आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि बेल के पत्तियों के अलावा जो है, ये देखिए बेल के पत्तियों के अलावा जो पत्तियां दिख रही हैं यही लोरेंथेस है। और इसकी खासियत ये होती है कि ये टहनियों से लग के जो है उस जिस भी पेड़ पे ये दिखाई देता है वहाँ की जो है टहनियों से लग के अपना जो है भोजन लेता रहता है, भोजन लेके अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करता है। और इसको जो है Semi Stem Parasitic Weed इसलिए बोलते हैं, सेमी इसलिए है क्योंकि इसमें देखिए पत्तियां जो है ग्रीन ग्रीन दिख रही होगी ना, तो पत्तियां ग्रीन है तो इसलिए ये भी फोटोसिंथेसिस करता है। इसके अलावा जो है यह पेड़ से भी लेता है। और धीरे धीरे क्या होता है कि कभी-कभी अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है लोरेंथेस की ग्रोथ अगर हो रही है तो उस टहनी को ये सुखा भी देता है, ठीक है। इसके अलावा आप जो है साइड में भी देख सकते हैं कि ये जो पेड़ है यहाँ भी लोरेंथेस लगा था और जिस भी टहनी पे ये लगता है वहाँ की टहनी एकदम से सुखा देता है। तो यहाँ पे जो है ये जो सूखा हुआ दिख रहा है यहाँ पे भी था पहले, और पहले तो टहनी सूखी, इसके बाद फिर जो है लोरेंथेस का पौधा भी सूख गया। और यहाँ पे अभी देखिए ग्रीन ग्रीन इसकी पत्तियाँ हैं, यहाँ पे देखिए ग्रीन ग्रीन जो है इसकी पत्तियाँ दिख रही हैं आप लोगों को, यही लोरेंथेस है। इसके कंट्रोल के लिए आपको जो है कॉपर सल्फेट या फिर जो है two four D, two four D आप अप्लाई करेंगे। अगर मान लीजिए कि Mango के पेड़ में ये दिखाई देता है, उनकी शाखाओं पे दिखाई देता है लोरेंथेस, तो उसको ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं कि टहनियों में इंजेक्शन लगाएंगे हम कॉपर सल्फेट का या फिर टू फोर डी का इंजेक्शन देंगे, तो उससे जो है लोरेंथेस ख़त्म हो जाता है। अब बात यह है कि ये कैसे स्टेम पे पहुंचता है, स्टेम पे कैसे उगता है। तो क्या है कि इसके जब फ्लावरिंग होती है, फ्रूटिंग होती है, तो इसके जो फल हैं चिड़िया खाती हैं। इसके बाद चिड़िया खा के जो है जहाँ भी बिट करती हैं वहाँ पे ये ग्रो हो जाता है और वहाँ पे फिर जो है इसकी ग्रोथ होने लगती है। धीरे धीरे वो जर्मिनेट करके स्टेम से, शाखाओं से जो है ये अपना भोजन कंप्लीट करता है, ठीक है। आप जो इसमें देख सकते हैं, विजिबिलिटी उतनी अच्छी नहीं है लेकिन फिर भी पहचान सकते हैं आप इसको, ठीक है। तो यह लोरेंथेस है, Semi Stem Parasitic Weed.
ठीक है, बाकी इसके पहले वीडियो मैंने बनाया था total stem parasitic weed Cuscuta के बारे में। तो कैस्कुटा जो है वो टोटल स्टेम है और इस वजह से जो है टोटल स्टेम इसलिए है क्योंकि वह जो पूरी तरह जो है वह दूसरे Host plant के ऊपर ही रहता है। जैसे बरसीम में वह दिखाई देता है अधिकतर, तो बरसीम के पौधे से ही वो अपना भोजन लेता था, इसलिए वह टोटल स्टेम है, वो फोटोसिंथेसिस खुद नहीं कर सकता। लेकिन लो, Loranthus जो है वह Semi Stem Parasitic Weed है और इसकी पत्तियाँ ग्रीन होती है, इस वजह से यह फोटोसिंथेसिस भी करता है। ठीक है, thank you so much for watching.